Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपना खुद का hand wax कैसे कर सकते हैं। और आज जो मैंने वैक्स यूज़ किया है वो है Choclate wax, जो कि बहुत ही अच्छा है। और फ्रेंड्स, इसके दो बहुत अच्छे फ़ायदे हैं। सबसे पहला तो ये टैनिंग बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है और दूसरा मॉइस्चर वाले मौसम में, जैसे कि बारिश या बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है ना, जब मॉइस्चर वाला मौसम है, उस समय बहुत अच्छे से हेल्प करता है। और ये जो आप देख रहे हैं वैक्स स्ट्रिप है, आ, रोल में मैंने ली हुई है। अगर आपका खुद का पार्लर है तो भी आपके लिए बहुत ही बेनिफिट वाला है और अगर आप पर्सनल यूज़ के लिए भी लेते हैं तो काफ़ी लंबे समय तक ये चल जाता है। और इसके साथ एक और चीज़ की नीड है, वो है पाउडर। हम जब भी वैक्स कर रहे होते हैं, मेक श्योर कि हम जहाँ स्किन पे वैक्स कर रहे हैं, जैसे कि हैंड पे या लेग पे, तो हमारी स्किन पे मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर हमारे स्किन पे ऑलरेडी कुछ ऑयल, लोशन या कुछ लगा हुआ है तो उसको रिमूव करके पाउडर लगा के फिर स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं hand wax कैसे करते हैं। और इसके लिए सबसे पहले एक Heater है, ये मैंने सिंपल वाला Heater लिया है और आजकल तो बहुत सारे automatic wax Heater भी आ गए हैं। तो अगर आप घर पर वैक्स करते हैं ना तो आप इस तरह का Heater तो एक ले ही लें। कई बार ऐसा मैंने देखा है कि हम वैक्स तो करना चाहते हैं, वैक्स ले लेते हैं पट्टी, लेकिन फिर पानी में डबल बॉयलर मेथड से गर्म करते हैं। लेकिन ये Heater अगर हम एक बार लेके रख लेते हैं तो हमें बहुत ही हमारा जो काम है ना एकदम जस्ट हाफ हो जाता है। तो ये वाला वैक्स बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है और इसको करते समय ऐसा फीलिंग आता है कि पेन बहुत कम हो रहा है, क्योंकि जो सिंपल हनी वैक्स यूज़ करते हैं ना, ग्रीन डब्बे में आता है, उसमें थोड़ा सा पेन होता है। और ये कंपैरेटिवली थोड़ा सा महंगा है, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है प्राइस में। और ये जो वैक्स पट्टी रोल है इसको आप अपनी सुविधा अनुसार कट करके रख लें। अगर आपका पार्लर है तो ये बहुत सारी क्वांटिटी में इस तरह से करके रख लें, नहीं तो अगर आप बीच में करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब होगा। और ये मैंने कट कर ली है। इसके बाद मैं अपने हैंड पे पाउडर लगा दूंगी। आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा टैनिंग हो गई है। मैं एक्चुअली मैनिक्योर करने वाली थी, लेकिन कुछ रीज़न से वो डिले होता गया, तो अभी मेरे पास पफ अवेलेबल नहीं है तो मैंने कॉटन से ही लगा दिया है। और ये जो न्यू चीज़ आप देख रहे हैं ये है वैक्सिंग पाउडर। सिंपल पाउडर भी लगा सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा कॉस्टली रहता है। ये और जो सिंपल पाउडर हम यूज़ करते हैं पॉन्ड्स वगैरह का, सेम ही रहता है, बस फ़र्क इतना है कि इसमें कोई फ्रेगरेंस नहीं है, जिसकी हमें अभी कोई नीड भी नहीं है क्योंकि हम वैक्सिंग कर रहे हैं। तो अगर हम पार्लर भी चला रहे हैं तो इस तरह का पाउडर लेके रख लें। और अगर आप पर्सनल यूज़ के लिए भी लेना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा है और बहुत टाइम तक आपका ये चलेगा। और मैंने बालों के डायरेक्शन में वैक्स लगाना स्टार्ट किया है और वैक्स को लगाते समय इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर दें, क्योंकि एक ही जगह पर बहुत ज़्यादा वैक्स लगेगा तो वो स्मूथ आपका आगे तक खींचेगा नहीं। इस तरह से छोटे छोटे जगह पर अगर आप फर्स्ट टाइम वैक्स कर रहे हैं तो थोड़ा सा वैक्स नॉर्मल ही लें, ज़्यादा गर्म ना लें, क्योंकि आप अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं। और जिस तरफ छेद है पट्टी में वो वाला स्किन पर रखेंगे अंदर की तरफ, मतलब स्किन पर टच होना चाहिए और बालों की अपोजिट डायरेक्शन में खींच लेंगे। और आप देख सकते हैं कितना इजीली क्लीन हो गया है, हेयर एकदम से रिमूव हो गए हैं। और अगर आप यही वैक्स यूज़ करते हैं तो आपको बारिश के मौसम में भी दिक्कत नहीं आएगी। और एक बार वैक्स करने के बाद अगर आपको लगता है कि और ज़्यादा टैनिंग है तो इसके बाद दूसरी बार भी एक कोट कर सकते हैं, मतलब टोटल दो कोट भी आप कर सकते हैं। और छोटे-छोटे जगह पर वैक्स लगाकर इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में खींचते जाएंगे। एक स्ट्रिप तब तक यूज़ करना है जब तक आपको कंफर्टेबल है। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ी सी चिपचिपी हो गई है तो तुरंत उसे रिमूव कर दें, अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा खिंचती है और पेन उसी से ही होता है। और यहाँ पर भी मैंने वैक्स लगा लिया है और इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस करते हैं तो उससे मॉइस्चर हो जाता है, मतलब वैक्स ऑलरेडी गर्म है, फिर हम उसको बहुत ज़्यादा प्रेस प्रेस करते हैं ना, तो यही रीज़न होता है कि बहुत ज़्यादा चिपक सा जाता है। तो इसको बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, जस्ट हल्का सा पुश करके और निकाल देना है। और जो फिंगर के ऊपर हेयर रहते हैं वो थोड़ा सा थिक रहते हैं, अगर आपने नोटिस किया होगा, और जल्दी निकल भी नहीं पाते, तो इनको अलग से लगाकर थोड़े से एरिया में और स्पेशली इसके लिए अलग से लगाकर और खींचना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ लाइक भी करें। और अगर आप इस वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो अपनी फ्रेंड सर्कल में जिन लोगों को वैक्सिंग करने में दिक्कत आती है घर पर, उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं, इससे मेरी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। और इस तरह से मैंने पूरी जगह पर वैक्स कर लिया है। देखिए यहाँ पर तो हेयर है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने वैक्स किया क्योंकि इससे जो पूरे हाथ की ना टैनिंग बहुत अच्छे से रिमूव हो जाती है। अब मैं जो ये कोहनी का जो पार्ट होता है ना अंदर वाला, यहाँ पर देखिए काफ़ी हमारा सेंसिटिव जगह होती है, है ना, तो यहाँ पर धीरे धीरे छोटे छोटे जगह पर वैक्स करते जाना है। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि मैंने राइट हैंड से लेफ़्ट वाले हैंड पे तो वैक्सिंग कर ली, लेकिन राइट हैंड पर कैसे करूँगी? तो बिलीव मी, आप एक से दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप आराम से अपना लेफ़्ट हैंड से भी वैक्सिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। हाँ, थोड़ा सा जो बैक पोर्शन है, मतलब शोल्डर के थोड़ा नीचे, वहाँ दिक्कत जाती है, लेकिन आप दो तीन बार प्रैक्टिस करने के बाद इजीली कर सकते हैं। और वैक्सिंग करने के बाद आप देखते होंगे कि छोटे छोटे दाने आ जाते हैं, कई बार कई लोगों को होता है। तो पहली बात तो ये वाला वैक्स अगर करते हैं तो बहुत कम चांसेस हैं कि दाने हों, लेकिन अगर फिर भी कई लोगों की स्किन ही ऐसी होती है, आप भी एग्री करेंगे कि हमेशा ही कहीं किसी भी पार्लर से वैक्स करवाएं, खुद करें तो थोड़े थोड़े दाने आ ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स उसका रीज़न ये रहता है कि या तो वैक्स जो खींच रहे हैं, स्ट्रिप को खींच रहे हैं, वो गलत तरीके से खींची गई है, या तो एकदम ज़ोर से या एकदम ढीले तरीके से। देखिए आपको वैक्स लगा के उस पर पट्टी रख के और उस पर हल्का सा प्रेस करके और पीछे से स्किन को थोड़ा सा पकड़ के और खींचना है। अगर आप बहुत ज़्यादा ढीला ढीला हाथ चलाएंगे और या फिर बहुत ज़्यादा तेज़ी से खींच लेंगे या फिर एक ही स्टेप को बहुत देर तक यूज़ करेंगे जो कि ऑलरेडी बहुत चिपचिपी हो गई है, तो ये थोड़ी सी गलतियाँ रहती हैं। तो इन सबको अवॉइड करने से आ, ऐसा दाना वगैरह नहीं आता है। लेकिन फिर भी मतलब एक कंडीशन मान के चलते हैं कि नहीं भाई ऐसी स्किन है कि दाना तो आना ही है छोटे-छोटे और स्किन हल्की सी रेड होना ही है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इससे हम ये समझ सकते हैं कि कई लोगों की स्किन भी सेंसिटिव रहती है, तो इस कंडीशन में सिंपल alovera का जेल या फिर कुकुम्बर जेल, इन दोनों में से कोई भी आप अपनी स्किन को वॉश करके, जब हम वैक्स कर लेते हैं तो स्किन को वॉश करके और वहाँ पर जेल अगर थोड़ा सा अप्लाई कर देते हैं तो ये दाने जो हैं और रेडनेस जो है थोड़ी देर में अपने आप बैठ जाती है। और वैक्स को बहुत ही ध्यान से करना चाहिए क्योंकि अगर हम इसको बहुत ज़्यादा तेज़ वाला वैक्स करेंगे ना एकदम तेज़ी से, तो इस कंडीशन में लाल लाल चकते से भी आ जाते हैं। इसीलिए आप थोड़ी सी जगह पर लगाएं और पट्टी धीरे से रखें और उसको खींचते जाएं। इस तरह से अगर आप वैक्स करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जब आप वैक्स कर लेते हैं तो कभी भी हाथों को ऐसे ही ना छोड़ें, कोई क्रीम, लोशन या moisturiser से अच्छे से मसाज ज़रूर करें, क्योंकि वैक्स करने के बाद बालों को जड़ से निकाला जाता है, इससे ओपन पोर्स हो जाते हैं जिनको बंद करना बहुत ही ज़रूरी है। और ध्यान रखें कि वैक्स करने के एकदम बाद ब्लीच भी ना करें और ना ही कोई भी साबुन लगाएं। और फ्रेंड्स, वैक्स करने के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत रहती है जो कि बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो wax, wax heater, wax strip और powder puff और इसके अलावा नाइफ़, और लास्ट में जो हम अप्लाई करते हैं या फिर कोई भी लोशन, moisturiser, क्रीम या फिर अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती है तो जेल। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके लिए वीडियो के नीचे राइट साइड में दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि जैसे ही मैं कोई नए वीडियोस अपलोड करती हूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें यूज़ की हैं like wax, wax heater, wax strip roll या फिर वैक्स वाला पाउडर, इन सभी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली वहां से भी परचेस कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कंपेयर करके जो चीज़ें भी आपको पसंद आती हैं वो आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जल्दी ही मिलते हैं किसी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग से वीडियो के साथ। Thanks for watching. ऐसे ही अपना प्यार मेरे साथ बनाए रखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much and bye bye.